आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, आज का जो क्वेश्चन है यहाँ एक टाइटेनियम का कॉम्प्लेक्स गिवन है। It absorb the light of wavelength 498 nanometre during a DD transition. ये हमारी 498 नैनोमीटर की wavelength को एब्जॉर्ब करता है डीडी ट्रांजिशन के टाइम। सो जो octahedral splitting energy होगी इस कॉम्प्लेक्स के लिए dash is dash into ten raise to power minus nineteen joule. तो आपको इसी की वैल्यू बतानी है। एच का वैल्यू गिवन है, प्लैंक कांस्टेंट का, और सी गिवन है स्पीड ऑफ लाइट। ठीक है, अब देखो हमारा एनर्जी क्या होता है, ई इज इक्वल टू, यहाँ पे आप डेल नॉट लिख सकते हो octahedral splitting energy, या फिर ई लिख दो। एच न्यू होता है, तो यहाँ से आपका ई क्या आएगा, H C by lambda. Nu को हम लैम्डा लिख सकते हैं, लैम्डा इज अ wavelength जो आपको गिवन है। ठीक है, हमें ई निकालना है, आपको यहाँ पे एनर्जी ही निकालनी है। H is six point six two six into ten raise to power minus thirty four and C is three into ten raise to power eight metre per second में आएगा। अपॉन में, में हमारा क्या होगा, लैम्डा, और लैम्डा क्या है आपका यहाँ पे जो wavelength है, wavelength हमारा क्या है 498 नैनोमीटर है, तो मीटर में लिखेंगे तो 498 इंटू टेन की पावर माइनस नाइन। तो यहाँ से जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये आपका zero point zero three nine nine into ten की पावर आपका क्या आ जाएगा, माइनस का सेवनटीन जूल। क्या आएगा, जूल आएगा, क्योंकि ये क्या है जूल पर सेकेंड, ये आपका क्या है जूल सेकेंड होता है और ये आपका मीटर पर सेकेंड है। तो यहाँ से ये दोनों कैंसिल और ये आपका मीटर है तो मीटर कैंसिल, सिर्फ जूल में आया। ठीक है, तो हमारा यहाँ पे देखो यूनिट माइनस नाइनटीन में है, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, three point nine nine into ten के पावर माइनस का नाइनटीन जूल। तो और अगर नियरेस्ट इंटीजर में अगर इसको लिखना है तो इट इज़ फोर इंटू टेन के पावर माइनस का नाइनटीन जूल। तो यानी कि हमारा आंसर नियरेस्ट इंटीजर में क्या आएगा, यहाँ पे फोर आएगा। तो आपका आंसर हो गया फोर। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।